सदा की तरह आज भी राज्यसभा की कार्यवाही राजपुरोहित जी के प्रवचन से ही आरंभ की जाए।
जैसी आज्ञा महाराज। महाराज, ये प्रसंग प्रभु रामचंद्र के राज्याभिषेक का है। तब उन्होंने किरीट धारण किया था। सर्वशक्तिमान अयोध्यापति श्री राम ने कहा, ना दंडयो सिम, ना दंडयो सिम, ना दंडयो सिम, अर्थात मुझे नियंत्रित करने वाला अथवा दंडित करने वाला कोई नहीं है। ये उन्होंने तीन बार कहा। पास खड़े वशिष्ठ ऋषि ने तुरंत कुशादंड से किरीट पर ताड़न करते हुए कहा, धर्म दंडयोसी, अर्थात तुम पर धर्म दंड का अंकुश है। धर्म तुम्हारा नियंत्रण कर सकता है। धर्म के नियमों के अधीन हो तुम, तुम पर धर्म दंड का अंकुश है। वशिष्ठ ऋषि राजन, तुम प्रजापति हो, प्रजाजनों का सर्वस्व तुम्हारा है। तुम साम्राज्य के स्वामी हो। राज्य के साथ ही साथ प्रजा के माता पिता दास भी हो। ये हमेशा याद रखो, दुष्ट शिक्षण शिष्ट रक्षण तुम्हारा काम है। धर्म का अंकुश तुम पर सदा रहेगा। अगर तुम प्रजा पीड़क हिंसक बन गए तो जन समुदाय तुम्हें दंड देने का अधिकार रखता है। वो राजा पूजा पीड़ित बन गया था, अपने को ईश्वर कहने लगा। ऋषि समुदाय ने प्रजा समूह का नेतृत्व किया और राजा को सिंहासन से उतारा और हाथ पैर बांधकर उसका वध कर दिया। राजा के मृत शरीर से पृथु राजा का जन्म हुआ। धर्म के राज्य का शासन किया और उसी से धरती का नाम पृथ्वी पड़ा। सदा याद रखना, जैसा राजा वैसी प्रजा। राजा का आचरण प्रजा के आचरण का आधार होता है। महाराज, ये प्रसंग मैंने आपको कहने पर सुनाया, अथवा आप जैसे न्यायप्रिय, प्रजाप्रिय, प्रतापी राजा को इसकी आवश्यकता नहीं है।